आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ सूजी और आलू से बनने वाला बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता और हम सिर्फ इन दो मेन इंग्रेडिएंट्स के साथ आज इसे बनाएंगे। तो इसको बनाना बहुत ज़्यादा इजी है और बहुत ज़्यादा सामान भी हमें इसको बनाने के लिए नहीं चाहिए। तो सबसे पहले हमने ले ली है ये दो कप सूजी, ये बारीक वाली सूजी नहीं है, नॉर्मल सूजी ली है मैंने। और एक कप हमने ले लिया है दही और इस दही को हम सूजी में मिक्स कर लेंगे। बेसिकली हमें सूजी का एक अच्छा सा बैटर बना के तैयार करना है, जिस तरह से हम इडली के लिए बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही। और दही को मिक्स करने के बाद मैं इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा लिक्विड ही नहीं होना चाहिए, ये बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, मतलब कि ये बैटर। और ये देखिए काफ़ी अच्छी सी कंसिस्टेंसी में ये आ चुका है। अब हम इसको ढक के रख देंगे लगभग दस मिनट के लिए। और अब हमने ले लिया है एक पैन और इसके अंदर हम बना लेंगे स्टफिंग जो कि हम यूज़ करेंगे आलू की आज। तो इसके अंदर मैं तीन छोटे चम्मच ऑयल डालूंगी, बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं डालना है हमें। और इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ी सी हींग और आधी छोटी चम्मच राई। आप चाहें तो जीरा या फिर अजवाइन भी डाल सकते हैं अगर आपको उसका फ्लेवर अच्छा लगे तो। और अब मैंने इसके अंदर डाल दिया है एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ। आप इसके अंदर और भी टाइप की सब्जियां डाल सकते हैं, बट ये ध्यान रखिएगा कि बहुत ज़्यादा सब्जियां इसमें नहीं ऐड करें वरना आलू जो है बंधेगा नहीं। और अब हम इसके अंदर डाल दे रहे हैं हल्दी और लाल मिर्च। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मसाले डाल सकते हैं। और अब मैं इसके अंदर डाल दे रही हूँ नमक और इन सभी मसालों को हम मिक्स कर लेंगे प्याज में। और अब मैंने लिया है ग्रेट किया हुआ, बॉईल किया हुआ आलू। पहले आलू को बॉईल किया और उसके बाद उसे छील के इस तरह से ग्रेट कर लिया। ग्रेट करने से क्या होगा, इस आलू के अंदर कोई भी बड़ी बड़े चंक्स नहीं रहेंगे और हम जो फिलिंग बनाएंगे वो काफ़ी स्मूथ बन के तैयार होगी और उसको शेप देने में हमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो इसीलिए आलू को ग्रेट करके ही लें। और मैंने फ्लेम मीडियम पे ही रखी है, अ, फिलिंग बनाते समय। और अब मैं इसके अंदर डाल दे रही हूँ शेजवान सॉस। आप चाहें तो नॉर्मल सॉस भी डाल सकते हैं। इससे क्या होगा, आलू अच्छे से बाइंड हो सकेगा और इसमें बहुत ही अच्छा सा टेस्ट भी आ जाएगा। तो हमारी जो फिलिंग है वो बन के ऑलमोस्ट रेडी है। जैसा कि मैंने बताया, आप इसमें अपने चॉइस के वेजिटेबल्स और मसाले ऐड कर सकते हैं। मैं इसको सिंपल ही बना रही हूँ। और अब इसके अंदर हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और इस स्टेज पे आप गरम मसाला भी डाल सकते हैं। और हरे धनिए को हम इस फिलिंग में मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसे एक से दो मिनट तक ढक के रख देंगे, जिससे कि ये काफ़ी सॉफ्ट हो जाएगा। ये देखिए मैंने इसे ढक दिया है और एक से दो मिनट हो चुके हैं। अब मैंने एक बोल ले लिया है और इसके अंदर हम ये आलू की फिलिंग को निकाल लेंगे और इसे इस तरह से मैश करेंगे हम, जिससे कि ये थोड़ा और स्मूथ हो जाए, क्योंकि हमें अभी इसको सिलेंड्रिकल शेप देना है और शेप देने में अगर ये, अ, जो फिलिंग है स्मूथ होगी तो शेप देने में बहुत आसानी होगी। तो हमने फिलिंग को स्मूथ कर लिया है। आप चाहें तो हाथ से भी स्मूथ कर सकते हैं इसको। और ये मैंने थोड़ा सा पोर्शन अपने हाथ में लिया है और अब मैं इसको सिलेंड्रिकल शेप दे रही हूँ।
तो हमने इसको इस तरह से सिलेंड्रिकल शेप दे दी है, ये काफ़ी स्मूथ दिख रहा है। बस इसी तरह से हमें इसके बाकी का जो आलू है उसको भी सिलेंड्रिकल शेप देना है। ये हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमारा आज का नाश्ता बन रहा है ग्लास में। और हाँ, ये जो सिलेंड्रिकल शेप दे रहे हैं आप, ये ग्लास जिस ग्लास में आप ये रेसिपी बनाएं उससे थ्री फोर्थ साइज़ का होना चाहिए, उससे ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। तो हमारे सारे सिलेंड्रिकल फिलिंग के शेप्स रेडी हैं। बस अब हम इन्हें एक से दो मिनट के लिए फ्रिज में भी रख सकते हैं, जिससे कि ये अच्छे से सेट हो जाएंगे। और अब हमने ले लिया है एक, ले ली है एक बड़ी कढ़ाई और इसके अंदर हम दो बड़े कप पानी डाल देंगे। बेसिकली हमें ये नाश्ते को स्टीम करना है, इसीलिए आप अगर चाहें तो आप इडली स्टीमर भी ले सकते हैं। मैंने इस तरह से एक स्टैंड रख दिया है और स्टीम बनने के लिए ढक के रख दिया है मैंने कढ़ाई को। और अब जिन ग्लासेस में हम इन्हें बनाएंगे उनको हम अच्छे से कोट कर लेंगे ऑयल से, जिससे कि जब हम इसके अंदर बैटर डालें और जब वो कुक हो तो ये इसमें चिपके ना। तो ये मैंने तीनों ग्लासेस में अच्छे से ऑयल लगा लिया है और हमारी जो सूजी है वो अच्छे से फूल चुकी है, बट इसने काफ़ी पानी एब्जॉर्ब कर लिया है तो ये काफ़ी ड्राई हो गई है। तो इसके अंदर मैं थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालूंगी और जिस तरह से सूजी की इडली का बैटर होता है ऑलमोस्ट उसी कंसिस्टेंसी का हमें इसे बना के तैयार करना है। तो पानी आप इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा करके डालें, बहुत ज़्यादा एक साथ नहीं डालें, वरना ये जो बैटर है ये काफ़ी फ्लोई यानी कि बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा। और अब हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, बट इस चीज़ का ध्यान रखें कि आपने फिलिंग में भी नमक डाला है। और थोड़ा सा पानी डाल के हम इस नमक को मिक्स कर लेंगे। मैं पानी इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि मुझे बैटर की कंसिस्टेंसी थोड़ी पतली करनी है। अगर आपका बैटर परफेक्ट कंसिस्टेंसी में है तो आप सिर्फ नमक डालें। और अब हम इसके अंदर डाल देंगे एक छोटा चम्मच बेकिंग सोडा। और ये सोडा डालने के बाद आप इसके ऊपर थोड़ा सा पानी ज़रूर ऐड कर दें, जिससे कि सोडा अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो जाए और हमारा जो बैटर है उसमें बढ़िया तरह से एयर बबल्स फॉर्म हो जाएं। तो सोडा मिक्स करने के बाद कोशिश करें कि आप इसे एक ही डायरेक्शन में चलाएं। तो ये देखिए इस कंसिस्टेंसी का हमें बैटर चाहिए, इससे ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं और इससे ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। बस हमारा बैटर रेडी है। अब हम इन ग्लासेस में ये बैटर जो है फिल कर लेंगे। बैटर आप पहले वन फोर्थ ही फिल करें, वन फोर्थ से थोड़ा सा ज़्यादा फिल कर सकते हैं। और क्योंकि अभी हम इनमें आलू की फिलिंग भी ऐड करेंगे तो इसीलिए बहुत ज़्यादा बैटर नहीं ऐड करें इसके ग्लास के अंदर। तो ये देखिए हमने जो आलू की फिलिंग के सिलेंड्रिकल शेप्स बनाए थे इस तरह से सेंटर में हमें लगा देने हैं और ऊपर से थोड़ा सा बैटर और डाल देना है इसको कवर करने के लिए। और ये ध्यान रखें कि बैटर डालने के बाद और फिलिंग लगाने के बाद इस ग्लास में थ्री फोर्थ से ज़्यादा क्वांटिटी नहीं हो। ये ग्लास वन फोर्थ खाली ही रहना चाहिए, उससे ज़्यादा भरा नहीं होना चाहिए, वरना जो बैटर है ना ये जब पकेगा तो ये ग्लासेस से बाहर आ जाएगा। तो इसीलिए इस चीज़ का ध्यान रखें कि थ्री फोर्थ से ज़्यादा इसे ना भरें। और अब हमारी जो कढ़ाई है इसके अंदर अच्छे से स्टीम फॉर्म हो चुकी है, तो ये बिल्कुल रेडी है हमारी सूजी डिस्क्स को स्टीम करने के लिए। तो इस तरह से मैंने ग्लास को ऊपर रख दिया है स्टैंड के।
और अब हम इसे ढक के पकने देंगे मीडियम फ्लेम पे लगभग 10 से 15 मिनट के लिए। तो ये देखिए मैंने ग्लासेस को ज़्यादा भर दिया था, इसलिए बैटर बाहर आ गया था, तो आप ये मिस्टेक नहीं करें। तो 15 मिनट हो चुके हैं लगभग इसको स्टीम होते हुए। और अब हम इसको चेक कर लेते हैं। कॉर्नर से ही चेक करें क्योंकि सेंटर में तो आलू की फिलिंग है, तो ये बिल्कुल अच्छे से कुक हो चुके हैं। तो ये देखिए सेकेंड बैच में मैंने इसको थ्री फोर्थ से ऊपर नहीं भरा है, तो ये जो है हमारे परफेक्ट बनेंगे और बैटर भी ग्लास से बाहर नहीं आएगा। तो इन्हें भी स्टीम कर लेते हैं। ये देखिए जो सेकेंड बैच है हमारा वो भी बन के तैयार है। वो जो बैटर है ये बाहर नहीं आया है, जबकि फर्स्ट बैच वाले बैटर बाहर आ गए हैं। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और अब हम इन्हें ठंडा होने के लिए रख देंगे लगभग 10 से 15 मिनट के लिए। तो ये देखिए 10 मिनट बाद ये ठंडे हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा ठंडे नहीं हुए हैं। और इनको हम किनारे से नाइफ़ इस तरह से रन करते हुए बहुत ही ईजीली निकाल सकते हैं। तो चाकू को हमने किनारे पे रन कर लिया था और अब हम इसको हल्का सा लूज़ करके और इस तरह से टैप करके बहुत ही ईजीली ग्लास से ये निकल आएंगे। तो इसी तरह से हम बाकी के पीसेस को भी निकाल लेते हैं। देखिए कितने बढ़िया और स्पॉन्जी बने हैं, लग रहे हैं ना बहुत ही टेस्टी। तो इसी तरह से मैं सारे ग्लासेस में से इन पीसेस को निकाल लूँगी। और अब मैं इन पीसेस का जो टॉप पोर्शन है उसको हटा दूंगी। ये स्टेप बिल्कुल ऑप्शनल है, मैं बस इसलिए कर रही हूँ क्योंकि मुझे बिल्कुल इक्वल शेप में इनको बनाना है, तो इसीलिए मैं बस ये टॉप का पोर्शन थोड़ा सा हटा दे रही हूँ। और ये देखिए अंदर से कितनी बढ़िया आलू की फिलिंग दिख रही है। और इसी तरह से हम बाकी के पीसेस में से भी सिर्फ टॉप पोर्शन हटाएंगे। तो ये देखिए सारे पीसेस के हमने टॉप पोर्शन हटा लिए हैं, बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी बने हैं ये। और अब हम इनको थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे ऊपर से। इसके लिए हमने ले लिया है एक पैन और इसमें मैं डाल दे रही हूँ तीन छोटा चम्मच ऑयल। और अब मैं इसमें डाल दूँगी राई, आप चाहें तो इसमें करी पत्ता भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी का पाउडर, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। इससे बहुत ही बढ़िया कलर आएगा इस नाश्ते में। और इन्हें हम हल्का सा मिक्स कर लेंगे। फ्लेम जो है बिल्कुल लो रखें इस तरह से मसालों को डालते समय, वरना ये जो मसाले हैं ये ऑयल में डालते ही जल जाएंगे अगर फ्लेम हाई होगी तो। और मैंने अब इसमें डाल दिया है एक छोटा कप पानी, ये रेगुलर चाय वाले कप से मैंने पानी डाला है। और इसको हल्का सा बॉयल होने देंगे और इन मसालों को इस पानी में अच्छे से मिक्स हो जाने देंगे। और अब हम ये जो पीसेस हैं हमारे सूजी डिस्क के, इनको इस तरह से इसके ऊपर रख के रोल करते रहेंगे, जिससे कि थोड़ा सा ये कलर और पानी अब्जॉर्ब कर लें। तो इनको अब हमें इसी तरह से सेकना है। तो आप देख सकते हैं कि पानी इन्होंने काफ़ी अच्छे से अब्जॉर्ब कर लिया है। अब हम इनको मीडियम फ्लेम पे सेक लेंगे चारों तरफ से, आई मीन सब तरफ से।
और ऐसा नहीं है कि हमने इसमें पानी यूज़ किया है सेकने के लिए तो ये सॉगी हो जाएंगे, ये बिल्कुल भी सॉगी नहीं होंगे। तो मुझे इन्हें सेकते हुए लगभग दो से तीन मिनट हो चुके हैं मीडियम फ्लेम पे और आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल सॉगी नहीं है, ऊपर से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी दिख रहे हैं। तो अब मैंने इन्हें एक प्लेट पे निकाल लिया है और इनके हम पीसेस कट कर लेंगे इस तरह से डिस्क। तो ये हमारी सूजी की डिस्क बनके रेडी हैं, बहुत ही टेस्टी और सिंपल सी आलू की फिलिंग के साथ। आपने देखा इसे बनाने के लिए हमें बहुत ज़्यादा मसाले, बहुत ज़्यादा सब्जियां नहीं लगी और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और यूनिक सी रेसिपी है। आप इसको बना के ट्राई कीजिए। बाहर सूजी की डिलीशियस सी लेयर है और अंदर बहुत ही सिंपल सी आलू की फिलिंग। और आप इसे पहले से बना के रख सकते हैं। जब हमने स्टीम किया था, ग्लास से निकाला था, बस उसी स्टेज पे आप इसे निकाल के फ्रिज में एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख लें। और जब आपको खाना हो तो इसे सेक के और इस तरह से पीसेस में कट करके आप खा सकते हैं। तो आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं हमारी अगली रेसिपी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी कुकिंग।